हेलो दोस्तों, HINDI MIRROR पर फिर से आपका स्वागत है। हम थोड़ा लेट हो गए हैं आपके लिए कंटेंट पहुंचाने तक। बीए सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स के लिए मैंने बोला था कि आप लोगों के लिए मैं नोट्स प्रोवाइड कराऊंगी और मैंने जो है फर्स्ट ईयर के भी नोट्स अपलोड किए थे। थर्ड ईयर के नोट्स उसके लिए थोड़ा हम क्षमा चाहते हैं कि हम आज शाम में हमें डालने थे, लेकिन कुछ अर्जेंट वर्क की वजह से हम नहीं डाल पाए, तो उसके लिए हम क्षमा चाहेंगे सभी स्टूडेंट्स से थे। लेकिन सेकेंड ईयर के नोट्स मैं अपलोड करूँगी, अभी एक अभी करती हूँ और एक आधे घंटे बाद, फिर उससे आधे घंटे बाद, तो तीन चार टॉपिक मैं आपको अभी अपलोड कर दूँगी। तो दोपहर तक आप इसको अच्छे से गो थ्रू कर लेना, तो उससे क्या होगा, आपका पेपर अच्छा चला जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। मौलिक कर्तव्य से, मौलिक अधिकारों से और नीति निर्देशक तत्व, ये तीन टॉपिक मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। तीनों टॉपिक को अच्छे से समझाती हूँ कि किस तरह से जब एग्जाम में इनके क्वेश्चंस बनेंगे तो आपको अप्लाई करना है आंसर। तीनों ही टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है और यहाँ से हंड्रेड परसेंट आपके क्वेश्चंस बनेंगे, इसलिए इनको अच्छे से समझ लीजिए। समझ के भी हम चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से कर पाते हैं, पढ़ के तो हम कर ही पाते हैं, लेकिन समझ के भी, क्योंकि लेक्चर स्टूडेंट्स इसलिए लेते हैं कि वो बहुत से नोट्स बनाते ही नहीं, वो सिर्फ समझते हैं चीज़ों को और अपने तरीके से फिर आंसर को अप्लाई करते हैं। तो जो स्टूडेंट अभी तक HINDI MIRROR से नहीं जुड़े हैं, जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन हिट कर दीजिए, जिससे नई वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ में एक लाइक तो बनता है, कर दीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा सभी स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि बिल्कुल लास्ट मोड रिवीजन चल रहा है। जितने से ज़्यादा आप शेयर करेंगे सभी स्टूडेंट तक ये कंटेंट पहुंचेगा, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके पास नोट्स नहीं हैं, उन्हें मॉडल पेपर भी नहीं मिले हैं और वो बैठे हैं कि कंटेंट आएगा और हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलिए आपके लिए तैयार है। मौलिक अधिकार क्या है, इनका अर्थ और इनकी आवश्यकता क्यों पड़ती है, क्या बात है। तो देश के उच्च कानून द्वारा संरक्षित हित के रूप में मौलिक अधिकारों को परिभाषित किया गया है। मौलिक अधिकार बनाए गए हैं पब्लिक के लिए ही, लेकिन एक कानून के दायरे में उनको लागू किया गया है, उससे बाहर आप उनका यूज़ नहीं कर सकते हो। मौलिक अधिकार संविधान के उपबंधों से मान्यता पाते हैं, जिसके अंतर्गत हमारे प्रजातांत्रिक राज्य में सीमित पुलिस शक्तियों के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया है। देश के मूल कानूनों में मौलिक अधिकारों को पवित्र स्थान है तथा यह राज्य के अनुचित हस्तक्षेप पर प्रतिबंध भी लगाते हैं। समझ में आया कि जो हमारे कानून के अंतर्गत जो कार्य होता है, लेकिन अधिकार दिए गए हैं आपको, तो वो मौलिक अधिकार हैं। और ये अगर कोई राज्य केंद्र जो होते हैं, वो राज्य का अगर कोई अनुचित कार्य करते हैं तो मौलिक अधिकार के अंतर्गत वो उसको ख़त्म कर सकते हैं, उस हस्तक्षेप, उसके कार्य में हस्तक्षेप कर सकते हैं, उसके कार्य को बंद कर सकते हैं। किसके? राज्य के।
राज्य को राष्ट्रीय हितों में ध्यान रखते हुए मौलिक अधिकार को प्रतिबंध लगाने का अधिकार है, परंतु यह प्रतिबंध उचित है या नहीं, यह निर्णय करने का अधिकार न्याय न्यायपालिका को दिया गया है। तो इस प्रकार से ये आपका अर्थ था इसका। अब देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण वक्तव्य कि दुर्गादास बसु ने क्या कहा, ये आप डेफिनेशन के तौर पर लिख सकते हैं। अब जैसे सर एडवर्ड कोक ने क्या लिखा है, आप चाहे कितने भी ऊँचे क्यों ना हो, लेकिन कानून आपसे ऊपर है। तो मौलिक अधिकार हमें ये बताते हैं। अधिकारों के बिना कोई स्वतंत्रता नहीं नहीं हो सकती तथा हर राज्य की पहचान उसके द्वारा सुरक्षित अधिकारों से ही होती है। तो इस तरह के डेफिनेशन भी आप अपने उसमें डाल सकते हो टॉपिक में। अब यहाँ पर इन्होंने कहा है कि हमारे संविधान में मौलिक अधिकारों का समावेश करो। अब ये आप ना पढ़े तो कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ तक आप इसको पढ़ लेना, संविधान लिखित अलिखित नियमों का संग्रह, ये आप सारा पढ़ लेना यहाँ तक, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब यहाँ पर आपका टॉपिक बन रहा है मौलिक अधिकार, जो संविधान में नागरिकों के मौलिक अधिकार क्यों शामिल किए गए, सार्थक क्यों मतलब इनको शामिल किया गया, क्या रीज़न था, क्या कारण था कि हमने जब संविधान बनाया तो इन अधिकारों को लिया। पहला पहला क्या था रीज़न, अधिकारों के बिना मनुष्य सभ्य जीवन व्यतीत नहीं कर सकता। जब हम उसको एक रेस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं एक इंसान को, और एक उसको अधिकार दे दिया जाता है कि आपका ये क्षेत्र है, आप इसके अंदर कुछ भी कर सकते हैं, तो वो एक सभ्य जीवन जीता है। नहीं तो जैसे जंगल में इधर उधर जानवर घूमते रहते हैं, कहीं सड़कों पर कहीं जंगल में, ऐसे ही इंसान एक बाउंडेशन उन्हें देखिए उन्होंने ये कहा भी है यहाँ पर, आधारहीन जैसे बंद पशु या पक्षी की तरह नहीं है, हम एक इंसान हैं तो उसको सभ्य बनाने के लिए किया गया। लेकिन सभी अधिकार समान रूप में महत्वपूर्ण नहीं होते हैं। दूसरा, यह जरूरी है कि महत्वपूर्ण अधिकारों को कानूनी संरक्षण प्राप्त हो। नेक्स्ट है, केवल यह पर्याप्त नहीं कि देश के संविधान में नागरिकों के मूल अधिकारों को लिख दिया जाए, यह भी उतना ही जरूरी है कि देश में स्वतंत्र प्रेस, स्वतंत्र न्यायपालिका हो, ताकि लोग अपने अधिकारों की सुरक्षा कर सकें। कई बार ऐसा होता है कि आपको मौलिक अधिकार मिला हुआ है, मौलिक अधिकार जिसको पता है कितने अधिकार हैं, मैंने MCQ में बताया भी है आपको। तो आप अगर आपके उस अधिकार का कोई हनन करता है, आपको उस अधिकार को पाने से कोई रोकता है, तो आप क्या कर सकते हो, न्यायपालिका का दरवाज़ा खटखटा सकते हो, प्रेस में जा सकते हो, अपनी आवाज़ उठा सकते हो उसके खिलाफ। तो ये सब है। भारत जैसे पिछड़े देश के संविधान में इन अधिकारों का समावेश विशेष महत्व रखता है। तो उस वक्त जिस वक्त संविधान बना था तो उस वक्त हमारा देश बहुत पिछड़ा हुआ था। जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो उस वक्त ही इन अधिकारों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी और उस वक्त को देखते हुए इस संविधान को बनाया गया था। उसके बाद काफ़ी फेरबदल हुए, काफ़ी संशोधन भी हुए हैं, लेकिन जो उस वक्त बना था ये उस वक्त को लेकर ये चीज़ें रखी गई थी।
अब आते हैं मौलिक अधिकारों के प्रकार कौन कौन से हैं। एक तो समानता का अधिकार, आपका समानता का अधिकार कोई नहीं छीन सकता आपसे। दूसरा यहाँ पर देखिए, एक मैंने ये चार्ट बन है तैयार आपके लिए। इस चार्ट में देखिए आप, समानता के अधिकार सारे आ गए, ठीक है। यहाँ पर स्वतंत्रता के अधिकार सारे आ गए आपके। फिर यहाँ पर शोषण के विरुद्ध अधिकार, धर्म का अधिकार, संपत्ति व शिक्षा का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ये पूरा चार्ट भी है आपका। और आपके लिए क्या नाम आगे भी मैंने डीपली बता रखा है, लेकिन ये पूरा चार्ट भी है, इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर फिर आ गए आपके स्वतंत्रता के अधिकार पर हम। इसके बाद आपका यहाँ पर है शोषण के विरुद्ध अधिकार। अगर आपका कोई शोषण करता है तो मौलिक अधिकार आपको ये राइट्स देता है कि आप उसके खिलाफ आवाज़ उठा सकते हो। धर्म का अधिकार, अपने धर्म का पालन कर सकते हो। उसके अंतर्गत संस्कृति तथा शिक्षा संबंधी अधिकार, मौलिक अधिकार ही आपको आपको शिक्षा से संबंधी आप, आपके अधिकार देता है। और संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ये वाला बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ से आपका शॉर्ट क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन किसी भी तरह से बन सकता है। ये अलग से भी आपसे पूछा जा सकता है, इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। आगे आते हैं, यहाँ पर बंदी प्रत्यक्षण लेख, इसके बारे में शॉर्ट क्वेश्चन बन सकता है। परमादेश लेख, प्रतिबंध लेख, उत्प्रेक्षण लेख और अधिकार प्रच्छा लेख। लेकिन बंदी प्रत्यक्षण करण लेख को अच्छे से पढ़ लीजिए, यहाँ से शॉर्ट क्वेश्चन निकल सकता है। आगे देखते हैं, आगे है राज्य के नीति निर्देशक तत्व। क्या होते हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्व? मौलिक अधिकारों का अध्ययन प्राप्त नहीं होगा यदि संविधान के चौथे भाग में वर्णित निर्देशक सिद्धांतों का अध्ययन न किया जाए। कौन से भाग में है? चौथे भाग में, संविधान के चौथे भाग में। ध्यान रखिएगा इस चीज़ का, यहाँ से शॉर्ट क्वेश्चन निकल सकता है। मौलिक अधिकारों व नीति निर्देशक तत्वों को अलग अलग स्थान दिया गया है। मौलिक अधिकारों को न्यायालयों तथा न्याय मान्य व निर्देशक तत्वों न्यायालय द्वारा न्याय अमान्य घोषित किया गया है। और इस हमारे संविधान के इस भाग ने एक अत्यंत अनोखा और विवादास्पद रूप ग्रहण कर लिया। इस अनूप के ग्रहण लक्षण और इस तथ्य में निहित है कि न्याय अमान्य होते हुए भी नीति निर्देशक सिद्धांत देश के प्रशासन में मौलिक समझे जाते हैं। तो एक नीति के अकॉर्डिंग, निर्देशन के अकॉर्डिंग, इस सिद्धांत के अकॉर्डिंग वो क्या समझे जाएंगे? मौलिक समझे जाएंगे। ठीक है, तो ये है नीति निर्देशक तत्व का कार्य आप कह सकते हैं। आगे है राज्य अपने नीतियों का इस प्रकार संचालन करेंगे। बता रखा है कि राज्य किस प्रकार से अपनी नीतियों का संचालन करेंगे। चलिए आगे चलते हैं। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य है, ये आपका थोड़ा ब्लर आ रहा है, लेकिन आप इस ऐसे जूम करके देखेंगे तो साफ ही आपको दिखाई देगा। चलिए आगे देखते हैं। फिर यहाँ पर इसको आप छोड़ सकते हो वैसे, लेकिन ये प्रश्न मैंने देखा है कि बौद्धिक उदारवादियों के बारे में ये आप पढ़ सकते हो, इसको पूछा भी गया है ये। आगे चलते हैं आपके मौलिक कर्तव्य की ओर हम।
हाँ, आ गए हम मौलिक कर्तव्य के बारे में आप बताते हैं। मौलिक कर्तव्यों का भी उल्लेख किया जाना चाहिए। ये है चतुर्थ आ, ये जो चौथा भाग है उसके आ ए भाग भी बोल सकते हैं, आ भी भाग जोड़कर अनुच्छेद इक्यावन ए में यानी कि फिफ्टी वन ए में मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है। तो इस चीज़ को अच्छे से ध्यान रखिएगा कि ये भाग चार के आ में है और फिफ्टी वन के ए में है। यहाँ पर देख लीजिए कौन कौन से हैं। भारत के नागरिकों का कर्तव्य कि संविधान का पालन करें, उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्र ध्वज और राष्ट्रगान का आदि का आदर करें। पढ़ लीजिए सारे दो तीन चार पाँच छः सारे कर्तव्य पढ़ लीजिए, क्योंकि आपसे कर्तव्य पूछे जा सकते हैं। अब यहाँ पर हम आ चुके हैं आपके अभ्यास प्रश्न पर। प्रश्न मैं बता देती हूँ कौन कौन सा आपके लिए इम्पोर्टेंट यहाँ से जाने वाला है। संविधान में दिए गए मौलिक अधिकारों का संक्षिप्त वर्णन प्रस्तुत कीजिए, ये आप छोड़ सकते हो। संपत्ति के अधिकार को वर्तमान स्थिति क्या है, ये अभी आप छोड़ सकते हो। मौलिक अधिकारों को पारस का विभाग बनाने में ये भी आप छोड़ सकते हो, ठीक है। आगे चलते हैं राज्य, ये प्रश्न एक बार को आप कर सकते हो। संपत्ति का अधिकार, ये भी आप पढ़ लीजिए संपत्ति का अधिकार के बारे में। राज्य के ये वाला पढ़ लीजिए प्रश्न। और फिर सर्वोच्च न्यायालय ये आप छोड़ दीजिए, ये भी हाँ ये ले लीजिए। मौलिक अधिकार कर्तव्यों तथा उनके महत्व का विवेचन कीजिए। मौलिक अधिकार राज्य रा, राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांतों में अंतर हंड्रेड परसेंट कर लीजिए। मौलिक अधिकार मौलिक कर्तव्यों में अंतर हंड्रेड परसेंट कर लीजिए। संपत्ति के अधिकार पर एक नोट लिखिए, हंड्रेड परसेंट कर लीजिए। तीन यहाँ पर, तीन यहाँ पर, छः प्रश्न आपके यहाँ से तैयार हो गए हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। धर्मनिरपेक्ष होने के ये रहना दो। चलिए अब आते हैं आपके बहुविकल्पीय प्रश्न पर। इसको मैं धीरे धीरे स्क्रॉल कर रही हूँ, प्रश्न आप देखते जाइए, नीचे सबके आपको आंसर मिल जाएंगे। प्रश्न यहाँ पर आपके MCQs हैं ये, इनको आप चेक कर लीजिए। लास्ट में इनके आंसर भी मैंने दे रखे हैं, ये आपके रहे आंसर सबके। स्क्रॉल कर दिया है, अच्छे से इनको पढ़ लीजिए। MCQ यहीं से मौलिक अधिकारों में आपके बनेंगे। तो बने रहिए HINDI MIRROR के साथ। नेक्स्ट वीडियो अभी आपको मिलेगी आधे घंटे बाद या एक घंटे बाद, तो बने रहना है और पढ़ाई करते रहना है। कल आपका पेपर है, सबके लिए बेस्ट ऑफ लक। शेयर कीजिए और लाइक कर दीजिए। बिल्कुल अभी के अभी दूसरी वीडियो तक आने तक पढ़ते रहिए, बने रहिए HINDI MIRROR के साथ।